कि आज अब कुछ मेजर साइट्स देखें कि इन्डे से विले से विलाजिशन की उन साइट्स को मेंशन करेंगे फिर उनके बारे में थोड़ी सी डिटेलिंग्स देख लेंगे जो कि एक्जाम के पर्सप्रेक्टिव से इंपॉर्टेंट होता है चाहिए वो PCS हो आरो यारो दोवर PCS हो यहां थे कि UPSC के एक्जाम में भी कभी मैज फॉलोविंग में आ जाता है कभी कोई साइट्स वहां से कुछ डिस्कवर की गई है उसको मैज करने को बोल देगा उन पर्टिक्लर साइट से तो साइट्स हम देख लेते हैं सबसे पहले देखिए आप इसमें आलम अधिक है शुर्गोद्रा धौलावीडा लोथल मोहन जोद्रो एक खुद में हडपा और एक सुदका गेंदोर यह जो मेजर साइट्स हैं इंडस्वेले सिविलेजिशन की इनके इद्गिर्ध हमेशा आप वहर पेपर में एक से दो कोशन तो मिली जाते हैं कि आप उस्टेज Wit देक लेते हैं जैसे की पverbs जीसिट में देखते हैं हम देख यहां से डिसकवर क्या करिया था यहां से प bå्ट्री हमें मिले थी बार्तन और वह बी कई तरीका कि यह पेंटेट ग्रेवेयर थी एक पेंटेड रेड़ वेयर इन तक टिक वह लग लग था होती है उसको डिसकवर किया गया था बनावली से मिले थे प्रिसयस से लुद्ट था उस जल पंित् popular होगता था यह उस जगह से कहीं बाहर का ट्रेट अंड कॉमर्स था ठीक है जो इसकी एक्सचेंज मीडियम में उन सील्स का और स्टोंस का यूज किया जाता था मिला था बेंगल से मनलग आधोड़ी मतलब कि मति की चूड़ी बे tempo कहा से किया बनावली से और एक कोपर डिसकवर किया गया था इस जाएट से में आगे अब देख लीजके राकीगटी बाहना-एजरीर से हम्ज क्वे CR Sel थी जिसम fraction 08 और फिर cotton के कुछ cloth को discover किया गया था जो की store किया गया थे कि इसमें silver और ब्राँच के कुछ pots में उसको discover किया गया था और यहां से भी seal की discover की गया थे फिर से seal और stone मतलब की trade and commerce हो आपर ठेक टाक था अगला साइट में देख लेते हैं काली बंगन काली बंगन है राजस्थान में अच्छा यह बनावली और राकी गड़ यह दुनों हर्याणा में है काली बंगन से हमें क्या discover किया गया प्लॉग्ड फिल्ड प्लॉग्ड फिल्ड मतलब एक जुता हुआ खेत ठीक है जो कि दिखाता है कि उस टाइम पे उस एडिया में खेतिवारी होती थी ठीक है वुड़न फरो मतलब होता है कि लकडी का फावड़ा उसको discover किया गया था और फिद एक जगह पे डिसकवर किय फिर आपका एकला साइट है आलमगीरपूर अपने यूपी में है हिंडन नदी के किनारे और यह सबसे इस्टर्ण साइट था किसका इंडस वैले सिविलाजेशन का ठीक है आगे हम देख लेते हैं लोथल तो जो यह आपका लोथल और धौला वीरा है यह दोनों की दोनों क से होते थे क्योंकि हरपा के टाइम में कुछ ट्रेड हम लोग इरानियान सिविलाजेशन से भी किया करते थे मेसोपर्टामियान सिविलाजेशन से किया करते थे तो इन दो साइट्स पे पोर्ट्स को डिसकवर किया गया बंदरगा को सील्स को डिसकवर किया गया प्रीशर स सबसे स्मॉलेस्ट साइट है इंडस वेले सिविलाइजेशन की मोहन जोदुरों से वैसे अच्छी आच्छी डिसकवरीज की गई है जैसे कि एक ब्रॉंच के डांसिंग गरल का इमेज निकला था एक बियर्ड प्रीस्ट का इस्टेचो डिसकवर किया गया था फोटो डिसकव रहे हैं यह आपका सबसे वेस्टन साइट है सबसे वेस्टन साइट है किसका इंडस वेले सिविलाजेशन का तो यह कुछ डिटेलिंग चोटे में ही कुछ साइट का जो कि इस पर्सक्रेक्टिव से इंपॉर्टेंट होता है और इनी चीज़ों के इरद गेरद में चाहिए आप से उस साइट का मैस्ट फॉल्विंग में स्टेट से पूछ दे कि आलमगेरपूर कहां पर तो पता नहीं यूपी में है राखीगरी बनावली कहां पर है तो अर्याड़ा में काली बंगन कहां पर राजिस्थान में धौलावी रलोथल कहां पर गुजरात में तो चीज सबसे नॉर्दन, सदर्न, इस्टर्न और वेस्टर्न साइट कौन कौन सी है तो सबसे नॉर्दन साइट होता है मांडा काश्मीर में पढ़ता है सबसे इस्टर्न में बताया है आलमगीरपूर अपने यूपी में है सबसे सदर्न में पढ़ता है दाइमाबाद जो की महरास् सुथ का गेंदोर तो इन्हें सिर्फ तीनचा टॉपिक से ही क्वेश्चन खास करके इंडर्स वेले सिवलिजेशन साइट के रिवॉल्व करते रहते हैं कि आगे हम अगली क्लास में रिवर्स ओफ वेधी केज लेटर वेधी केज की बारें पढ़ेंगे कि उनका प्रिवियस में नाम क्या था और उनका आगे चल करके मॉडर्ण हम नाम क्या हो गया उस चीज़ को देखेंगे